नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने ही चैनल Divya Astro में। मैं अपने चैनल के ऊपर व्रत और त्यौहार की जानकारी एवं इसके अलावा ज्योतिष और vastu की जानकारी के अलावा आपके साथ में अब शेयर करूंगी स्वप्न शास्त्र से जुड़ी हुई जानकारी कि सपने में आप जो कुछ भी देखते हैं उसका क्या संकेत होता है। इससे संबंधित मैं पूरी एक प्लेलिस्ट भी तैयार कर लूँगी कि सपने में हमें जो दिखाई देता है उसका क्या अर्थ है। तो अब आप मेरे अन्य वीडियो के साथ साथ सपने से जुड़े हुए वीडियो भी देखेंगे। तो यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। देखिए, सपने आना एक बहुत ही आम बात होती है और सपने तो हर व्यक्ति देखता है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि हर सपने का मतलब क्या होता है? स्वप्न शास्त्र के अनुसार जब हम बहुत ही गहरी नींद में सोते हैं तब हमें सपने आते हैं। तो आज मैं यहाँ पर आपको पहले ये बताऊंगी कि जो सपने आते हैं आखिर वो है क्या। सपने शायद हमारी कल्पना भी हो सकती है, या फिर सपने जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उस रोज़मर्रा की ज़िंदगी में घटने वाली घटनाएं या वह विचार जो हम दिन भर सोचते रहते हैं, ये उसका रूप भी हो सकते हैं। तो आप इन सपनों को नज़रअंदाज ना करें, उनके संकेतों को समझें। अब मैं अपने स्वप्न शास्त्र के वीडियो से जुड़ी हुई पहली सीरीज में आपको यहाँ पर ये बताऊंगी कि सपने में पानी देखने का क्या मतलब होता है। देखिए, पानी जो हम देखते हैं वह अलग-अलग अवस्था में भी होता है। पानी किस तरह का है इसका भी हमारे सपने के संकेतों में विभिन्नताएं आ जाती हैं। पानी देखना शुभ है या अशुभ, आज हम इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले मैं आपको यह बताऊंगी कि सपने में पानी देखना जो है वह हमने किस तरह का पानी देखना है इस पर भी बहुत डिपेंड करता है। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं सपने में साफ पानी देखना। सपने में साफ पानी देखना शुभ संकेत है। इसका अर्थ है कि आपको आपके कार्य में जल्द ही सफलता मिलने वाली है। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपका प्रमोशन हो सकता है और यदि अगर आप व्यापारी हैं तो आपको बहुत ही जल्द बहुत अच्छा मुनाफा होने वाला है। तो कुल मिलाकर यदि आप सपने में साफ पानी देखते हैं तो यह सफलता का संकेत है। अब इसी संबंध में दूसरा बिंदु है कि सपने में गंदा पानी देखना। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में गंदा पानी देखना बहुत ही अशुभ होता है। आने वाले समय में आपको बेवजह परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आपको कोई आर्थिक नुकसान भी हो सकता है। आपके बनने वाले काम अचानक से बिगड़ने लग जाएंगे, परंतु आप निराश ना हो। यह संकेत आपको यह बताता है कि आप इसे समझें और सावधान रहें। कुछ समय के लिए आप किसी भी बड़े कार्य या बड़े जो निवेश है उसको टाल दीजिए।
अब मैं आपसे बात करती हूँ कि यदि आप सपने में गर्म या उबलता हुआ पानी देखेंगे तो उसका क्या अर्थ होता है। सपने में यदि आप गर्म या उबलता हुआ पानी देखते हैं तो यह अच्छा नहीं माना गया है। यह भी आपके जीवन में आने वाली कठिनाइयों का ही संकेत है एवं यह इस बात का भी संकेत है कि आप अंदर से बहुत दुखी हैं। कुछ ना कुछ ऐसा विचार है आपके मन में जो आपको कचोट रहा है, आपको परेशान कर रहा है। ऐसे में भी आप इस संकेत को समझें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ में समय व्यतीत करें। आप उन्हें अपने मन के विचार उनके साथ में शेयर कीजिए ताकि हो सकता है आपको कोई समाधान मिल जाए और आपका मन हल्का हो जाए। आपके मन की परेशानियों को आप बाहर निकालिए। तो आज मैं आपके साथ में सिर्फ ये तीन बिंदु ही शेयर करने वाली थी। एक तो सपने में साफ पानी देखना, सपने में गंदा पानी देखना एवं सपने में उबलता हुआ पानी देखना। इसी के साथ साथ मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगी कि यदि आप सपने में नदी का पानी या समुद्र का पानी देखते हैं तो वह आपके लिए कैसा होता है। तो मेरे नेक्स्ट वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा। आज के लिए अलविदा, धन्यवाद।